बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Alisha designing. आज हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत सा daman design बनाना सिखाएंगे। इंशाल्लाह ये वीडियो भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें ताकि जो वीडियो में बेसिक्स पॉइंट होते हैं वो आपको क्लियर हो सके।
ये मैंने अपनी शर्ट का फ्रंट पार्ट लिया है जिसपे मैंने जिसके दामन पे डिज़ाइन बनाना है। तो उसके नीचे आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये वाली पट्टी ली है मैंने चार इंच की। ये मेरे पास साइड पे बॉर्डर था प्रिंटेड, तो आप इसकी जगह पे सिंपल कपड़ा लेके उस पर टैक्स डाल के भी डिज़ाइन बना सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। अगर आपके पास कोई बॉर्डर है तो वो भी लगा सकते हैं, नहीं तो सिंपल कपड़े को भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो चौड़ाई है यहाँ पे चार इंच है और लंबाई मैंने अपने दामन के हिसाब से ली है। अब आपने यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से रख समझनी होगी, आप पहले ये डिज़ाइन बना लें फिर कमीज़ की कटिंग करें। अगर ऐसे नहीं है तो आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि अपनी शर्ट, आपकी शर्ट की जितनी भी लेंथ है, यहाँ पे हमारी सैंतीस इंच लेंथ थी तो हमने तीन इंच कम ली थी, थर्टी फोर इंच ली थी, चौंतीस इंच आपका भी जितना नाप होगा आपने अपनी उस लेंथ में से तैयार जितनी लेंथ होगी उसमें से तीन इंच निकाल दे। शर्ट की लेंथ हम तीन इंच कम लेंगे, पट्टी की चार इंच लेंगे क्योंकि एक इंच जो एक्स्ट्रा हम लेंगे वो सिलाई में चला जाएगा। अब इस पट्टी के नीचे इतने ही मार्जिन की एक्स्ट्रा पट्टी ले लेंगे सिंपल, जो अंदर फोल्डिंग में जाएगी। उसके बाद हमने इसके ऊपर यहाँ पे ये स्टिक पेपर से डिज़ाइन बनाना है। तो इसका जो डिज़ाइन है स्टिक पेपर का एक थोड़ा सा बड़ा काटना है। स्टिक पेपर जो बड़ा काटेंगे उसकी लंबाई ढाई इंच होगी और चौड़ाई जो है वो डेढ़ इंच होगी, और जो छोटे वाला है उसकी लंबाई तकरीबन दो इंच के करीब होगी और चौड़ाई जो है वो एक इंच होगी। तो पहले आप एक को पेपर पे काट लें, अच्छी तरह से देख लें उसकी जो शेप है वो सही आई है। उसके बाद आप उसको जितने आपने दामन पे ट्रायंगल सॉरी ये लगाने हैं डिज़ाइन उस हिसाब से काट लें। इस तरह से ये होगा कि आपके जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल एक जैसे कटिंग होंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो सबसे पहले बड़े वाला काटूंगी तो उसकी जो लंबाई है वो ढाई इंच ली है और चौड़ाई डेढ़ इंच ली है। यहाँ पे इस तरह से निशान लगा के ये पीस निकाल लूँगी स्टिक पेपर से। तो यहाँ पे देखें ये मैंने पीस निकाल लिया है। अब इसको फोल्ड करूँगी। लंबाई तो आपको पता है इसकी मैंने तैयार ली है, चौड़ाई भी मैंने इसकी तैयार ली है। अब एक साइड से इसको फोल्ड करके यहाँ पे ट्रायंगल शेप दे दूँगी, ऊपर से निशान लगा के कटिंग कर लूँगी। तो यहाँ पे ये इस शेप में आएगा। अब हमने इसके ऊपर जो रखना है दूसरे वाला पार्ट वो इससे थोड़ा सा छोटा होगा, तो इसकी जो लंबाई है वो दो इंच और चौड़ाई एक इंच लूँगी। तो इस तरह से आप पहले एक जो है वो बना लें स्टिक पेपर पे या सिंपल पेपर पे, ताकि जब इनकी कटिंग करें तो सारे जो है बिल्कुल एक डिज़ाइन में आए, एक शेप में आए। सेम इसको भी वैसे फोल्ड करके तो ऊपर वाली साइड से मैं इसको ट्रायंगल शेप दे दूँगी।
दोनों की कटिंग कर ली है, ये दोनों इस तरह से रखेंगे। जो छोटे वाला पीस है वो ऊपर रखना है, जो बड़े वाला पीस है वो नीचे रखेंगे। और यहाँ पे आप देखें ये वाला जो बॉर्डर है इसके ऊपर वाली साइड पे इस तरह से रखेंगे हम। जहाँ पे दो दो इंच का गैप देंगे, आप देख लीजिएगा, आप इसके इन पीसेस के इधर सेंटर में जितना गैप रखना चाहते हैं, जितने लगाना चाहते हैं वो आपकी अपनी चॉइस है। अब यहाँ पे आप देखें एक हमने काट लिया था, तो अब बाकी जो है वो इस तरह से इसके ऊपर रख के स्टिक पेपर पे ड्रॉ करके जितने हमें दामन के लिए चाहिए उतने काट लेंगे। इनको इस तरह से काटने के बाद जितने पीसेस मुझे चाहिए मैं इनको दो अलग अलग कपड़ों पे, प्रिंटेड कपड़ों पे चिपका लूँगी स्टिक पेपर को इस्त्री की मदद से। यहाँ पे आप देखें ये वाले जो हमने डिज़ाइन काटा था इनको दोनों को कपड़े पे चिपका लिया है। दोनों का जो कलर है कपड़े का वो डिफरेंट लिया है कंट्रास्ट में। अब इनके नीचे हमने इतने ही मार्जिन का एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है और रख के बिल्कुल इन स्टिक पेपर के किनारे पे सिलाई लगानी है। आपने एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी, जो नीचे वाली साइड है वो आपने ओपन छोड़नी है और बाकी जो तीनों साइडें हैं उन पे सिलाई लगा लीजिएगा बिल्कुल स्टिक पेपर के किनारे पे। लगाने के बाद एक्स्ट्रा जो कपड़ा है सिलाई का छोड़ के एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो काट के इसको सीधा करना है। जितने भी हमारे यहाँ पे ये वाली इस शेप में हमने डिज़ाइन बनाए हैं सारे छोटे और बड़े जितने भी हैं बिल्कुल सेम ऐसी ही एक साइड नीचे वाली ओपन छोड़ के बाकी जो तीन साइडें हैं वहाँ पे इस तरह से सिलाइयाँ लगा लेंगे यहाँ पे। और इस तरह से देखें सिलाई एक पे हमने सिलाई लगा ली है, तो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो कट करेंगे और इसको इस तरह से सीधा करके इसके कॉर्नर जो है वो अच्छी तरह से सेट करेंगे और सारे जो हैं इनको प्रेस कर लेंगे सेम इसी मेथड के साथ। जितने भी हमारा यहाँ पे ये डिज़ाइन है छोटे बड़े सारे सिलाई लगा के उनको सीधा करके प्रेस कर लेंगे। सारे हमारे जो लेयर्स पे इस तरह से डिज़ाइन बनाए थे हमने उनको साइड से सिलाई लगा के मैंने सीधा कर लिया। अब एक नीचे बड़े वाला रख के इसके ऊपर यहाँ पे ये वाला जो ब्राउन वाला है कपड़े वाला है इसको रखना है और दोनों को अच्छी तरह से सेट करना है। जो गैप है इनका बिल्कुल एक जैसा आना चाहिए। रख के सारे जो हैं सिलाई लगा लेंगे ताकि जब हम इनको कपड़े पे अटैच करें अपनी पट्टी पे तो कोई मसला ना हो। बाकी भी सारे इसी तरह से टोटल हमने सात लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने सारों पे इस तरह से सिलाइयाँ लगा ली हैं। अब इसके बाद मैंने नीचे ये वाली जो पट्टी ली थी चार इंच, इसके नीचे इतने ही मार्जिन का मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा भी लिया था। अब ये रखना है और इसकी जो नीचे वाली साइड है बॉर्डर वाली, वहाँ पे सिलाई लगानी है मैंने। मैंने आपको पहले भी बताया है, यहाँ पे मेरे पास ये प्रिंटेड बॉर्डर था तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप इस तरह का सिंपल कपड़ा भी लेके उसके ऊपर टेक्स्ट डाल सकते हैं। मुख्तलिफ़ डिज़ाइंस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, तो वो देख के आप उस हिसाब से डाल लें टेक्स्ट। अब यहाँ पे देखें कपड़े को एक साइड पे जो पट्टी वाली नीचे वाली साइड है साइड पे करके, तो जो नीचे पट्टी अंदर की साइड फोल्ड होगी उस पर सिलाई लगानी है, ऊपर वाले बॉर्डर वाली साइड पे नहीं।
ये सिलाई मैंने लगा ली है यहाँ पे। अब इसको यहाँ पे इस तरह से सीधा करूँगी और सीधा करके हाथ से अच्छी तरह सेट करके यहाँ दूसरे किनारे से सिलाई लगा लूँगी ताकि दोनों जो पट्टियाँ हैं वो अच्छी तरह से कवर हो जाएं। यहाँ पे आप देखें मैंने सिलाई लगा ली है और दो दो इंच के गैप पे मैंने एक एक ट्राई वो जो लेयर्स वाला डिज़ाइन बनाया है वो लगाना है। तो यहाँ पे मैंने अपनी पट्टी पे निशान लगा लिए हैं। आप इनका गैप जो है मैंने हर एक का दो इंच दिया है। आप इनका गैप जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से, जैसे आपको पसंद हो। तो हर पट्टी में मैंने यहाँ पे दो इंच का गैप छोड़ा है, छोड़ के एक एक ये पट्टी लगा रही हूँ। नीचे वाली जो पट्टी है उसकी सीधी साइड पे रखी है मैंने इनको। तो यहाँ पे आप देखें मैंने ये बॉर्डर की सीधी वाली साइड पे लगाई थी। तो अब मैंने अपनी शर्ट का दामन लिया है, इसके ऊपर मैंने इसको उल्टा करके रखना है और जो मैंने पहले सिलाई लगाई है बिल्कुल उसके साथ दूसरी सिलाई लगानी है ताकि जो मैंने पहले वाली सिलाई लगाई है वो अंदर कवर हो जाए और ये वाली जो सिलाई लगाऊंगी ये फिनिशिंग के साथ आए। ये सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको ऊपर वाली साइड पे फोल्ड करूंगी और जो शर्ट का दामन है उसके किनारे पे सिलाई लगा लूँगी। ये सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे ट्रायंगल के ये वाले जो किनारे हैं यहाँ पे बीड्स लगा लूँगी। तो बीड्स लगाने के बाद इसकी लुक दिखाती हूँ। यहाँ पे आप देखें ये जो ट्रायंगल के किनारे हैं यहाँ पे मैंने बीड्स लगा दिए हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं हमारे जो दामन की लुक है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। आप ये डिज़ाइन स्लीव्स पे भी बना सकते हैं, अपने trouser पे भी बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लुक देगा। तो अगर आपको इस डिज़ाइन की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।